Hey everyone, welcome to Nitusri is online. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope so आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। देख रहे हैं ना कितना खिला खिला और टेस्टी सा बना है, तो खाने में बहुत ही मज़ेदार है और बहुत ही टेस्टी है। तो आज हम लोग बनाएंगे कढ़ाई pulao या बिरयानी बोल सकते हो आप, लेकिन एक ट्विस्ट है इसमें, और ट्विस्ट ये है कि ये बचे हुए चावल से बनेगा। बचे हुए चावल का अक्सर हम लोग क्या करते हैं ना कि थोड़ा सा ऐसे ही हल्दी, नमक, जीरा, प्याज, मिर्चा दे के हम लोग फ्राई कर लेते हैं, लेकिन इसको थोड़ा सा डिफरेंट लुक दिया जाए बहुत सारे सब्जियों के साथ, ताकि बच्चे इसके साथ सब्जियां भी खा सकें। नहीं तो अक्सर ऐसा होता है कि वो सब्जी नहीं खाते हैं और इतना नखरा करते हैं, तो ये उनके लिए है। तो आपको जितनी भी सब्जियां पसंद हो, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं शिमला मिर्च है, बीन्स है, गाजर है, पनीर है, आप सोयाबीन के छोटे छोटे चंक्स ऐड कर सकते हो, मटर ऐड कर सकते हो, प्याज इच्छा है तो प्याज ऐड कर सकते हो, स्वीट कॉर्न ऐड कर सकते हो। आपको जितना भी सब्जियां पसंद है आप इसमें ऐड कर लीजिए। हल्का सा रिफाइन या बटर लीजिए, उसमें दो या आपको जैसा टेस्ट का मतलब तीता पसंद है वैसा मिर्ची ऐड कीजिए, तेज़ पत्ता ऐड कीजिए, दो लौंग और थोड़ी सी दालचीनी ऐड कर लीजिए, ताकि इसका जो फ्लेवर है वो बहुत अच्छा से आए pulao और बिरयानी के जैसे। अब इस टाइम पे इसमें हम लोग प्याज ऐड करेंगे, अगर आपको प्याज इसमें ऐड करना हो तो। इस तरह से जब चटकने लगे, जब ये फ़ोरन अच्छे से रेडी हो जाए, तब इसमें और भी मन है अगर ड्राई फ्रूट्स ऐड करने का तो थोड़ा सा आप काजू वगैरह ऐड कर सकते हो। तो ये हमारा फ़ोरन लगभग लगभग रेडी हो गया है। तो चलिए सब्जियां ऐड कर देते हैं। तो सब्जियों में जो सब्जियां ज़्यादा कड़ी होती है, जिसको पकने में ज़्यादा टाइम लगता है, पहले हम उन सब्जियों को इसमें ऐड करेंगे ताकि वो अच्छे से फ्राई हो जाए, पक जाए। तो ये सब्जियां हम लोग कच्चा तो खाते हैं, बट अगर हम pulao वगैरह में डालते हैं तो हल्का से ये पक जाता है, तो इसका टेस्ट अच्छा आता है। तो सबसे पहले हम इन्हीं को फ्राई कर रहे हैं। इसके बाद इसमें धीरे धीरे करके और बाकी की जितनी सब्जियां उसको हम लोग ऐड कर देंगे, क्योंकि उनको पकने में थोड़ा सा टाइम कम लगता है और वो थोड़ा क्रंची रहे तो भी अच्छा लगता है। तो इस तरह के सारे सब्जियां हम लोग ऐड करके इसको फ्राई कर लेंगे। लास्ट में सबसे हम लोग पनीर ऐड करेंगे और इस तरह से इसको फ्राई कर लेना है हमें। और टेस्ट के लिए इसमें हम लोग ऐड करेंगे किचन किंग। किचन किंग से जो फ्लेवर आता है pulao वगैरह में बहुत ही अच्छा आता है, आप एक बार ज़रूर बना के देखिए। और आपको ज़्यादा मिर्ची ऐड करने की भी ज़रूरत नहीं होती है, हल्का सा तीखा बना जाता है। अब बच्चों के लिए बना रहे हैं तो उसी अनुसार से हम बना रहे हैं कि ज़्यादा मिर्ची ना लगे। और साथ में टेस्ट के अनुसार हम लोग इसमें नमक ऐड करेंगे। इसे हल्का सा हम लोग फ्राई करेंगे और फिर इसमें चावल ऐड कर देंगे। और चावल ऐड करके इसको अच्छे से हम लोग मिक्स करेंगे। नमक और मसाले पहले डालने का ये रीज़न है कि वो तेल और सब्ज़ी में अच्छे से ऑब्जॉर्ब हो जाता है, जिसके कारण चावल के दाने दाने तक फ्लेवर आसानी से पहुंच जाता है, वो कहीं ज़्यादा और कम नहीं लगता है। तो ये देखिए हमारा खिला खिला सा pulao हो गया है रेडी। होप सो आपको ये पसंद आ रहा होगा गाइज। अगर आपको हमारे ये रेसिपी पसंद आए तो जल्दी से लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिए। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Nitusri is online. Take care, bye bye.